प्रोब्लम से तू ले रहें उसमें कोश्चान नमबर 5 हम इसकर्ज करने जा रहें कोश्चान नमबर 5 के बाद कोश्चान नमबर 6 भी डिक्सक्र्ज करूंगा 7 8 ओके तो आईए कोश्चान नमबर 5 में हमने हमने यहां लिखा है कि लाइन अबी पैरलल तो लाइन सीदी पैरलल तो लाइन एफ एंड लाइन क्यू क्यूपी इज टियर ट्रांसवर्सल इफ य इस तो जेट इकल तो 3 इस तो 7 दैन फाइं दा मेजर आफ एंगल एक्स ओके इस तलाइन एबी लाइन सीदी य य इफ सब एक दुसरे के पैरलल है और क्यूपी इस ट्रांसवर्सल इस एंगल इफ इसए डिस एंगल इज ए वाई एन इस एंगल इस जेड़्ां थोड़ा सलूशन यहां पर लिखा कि लाइन एबी पैरलल तूलाइन-एयरफ याइनैनल एब क्यज़र की सेधिए चाहिए और लाइनोए इस एंगल और दीश एंगल eh is CD को भूल जाए एव और एफ पेर्लल है और पी की जे ट्रांसवर्सल तो आप बोल सकते हैं कि पी क्यू बोली एक क्यू पी एक की बात है तो दीस एंगल और दीस एंगल अल्टरनेट अंगल होंगे बिस इधा अल्टरनेट अंगल हम ने आपको प्यायर लाइन में सिखने अल्टरनेट अंगल क्या होता है। जो जेड़ फॉर्म बनता है जैसे यह तो दीस एंगल और दीस एंगल इज अल्डेके जेड़ के फॉर्म बन रहा है तो दीस एंगल और दीस एंगल क्या हो गया अल्टर्नेट एंगल और अल्टर्नेट एंगल आपस में क्या होते हैं इक्वल होते हैं ओके तो दिस इस इस अल्टर्नेट एंगल अब हमारे पास आ गया यह अल्टर्नेट एंगल हो गया तो हमने लिखा कि therefore angle x equal to angle z alternate angle equation number one और क्या दिया है आपको कि angle y is to angle z equal to three is to seven according to question यह आपके question में given है ओके तो हमने क्या लिखा कि therefore y angle y is to x को हमने sorry angle z को हमने x replace किया क्योंकि angle z equal to angle क्या है x है तो in place of z put the value of kya y is to angle z equal to kya three is to seven from equation number one okay हमने here let the common multiple be x हमने common multiple be x assume कर लिया तो क्या आया कि let y equal to sorry x नहीं m let the common multiple be m तो y y angle y equal to three m और angle x equal to seven m ओके तो x and y fine हो गया x and y और यह दोनों angle क्या है x plus angle x plus angle y equal to क्या होता है क्योंकि विकूज विकूज एबी एंड सीडी आलसो पेरलल है लाइन एबी पेरलल टू लाइन सीडी तो एबी एंड सीडी आलसो पेरलल एंड पी क्यू इजे ट्रांसवर्सल इस केस के लिए भी पी क्या हो जाएगा ट्रांसवर्सल होगा तो ट्रांसवर्सल हो गया तो ट्रांसवर्सल के सेम साइड के एंगल सम्क्या होता 180 degree, interior angle property, you understand na, interior angle property, this is the interior angle property, x angle x plus angle y equal to what, 180 degree, okay, तो here, right here, कि line AB parallel to line CD and PQ is a transversal line, PQ is a transversal line, okay, तो जब PQ transversal line हो गया, तो transversal line के same side के angle sum कितना होता है, 180 degree, okay, तम लिख सकते हैं कि this imply, this imply angle x plus angle y equal to 180 degree, इसको बोलेंगे interior angle test, interior angle test, okay, this is the interior angle test, तो this imply, this imply angle x equal to what, angle x equal to 7m, तो here 7m plus angle y equal to 3m equal to 180 degree, तो this imply 10m equal to 180 degree, तो therefore m equal to 180 degree upon 10 means, क्या, 80 degree, तो therefore m equal to 80 degree, sorry, 18 degree, okay, तो हमारा m कितना आ गया, 18 degree, m equal to 18 degree, okay, तो हमें क्या find करना है, find the major angle x, तो हम x निकाल लेते हैं, x and y भी निकल लेगा, तो therefore angle x equal to क्या है, 7m, m equal to what, 18, तो 7 into 18 equal to, आप 718 जाए, टेबल तो आपको याद होना चाहिए, कि 718 कितना होता है, 718 जाए, आपको टेबल याद है न, 718 कितना हो जाएगा, 126 degree, तो हमारा आ गया, therefore angle x equal to 126 degree, यह ही आपको find करना था x, तो हमने आपको x निकाल कर दिखा दिया, तो in this way, आप question को solve कर सकते हैं, तो इस तरीके से आप question को solve कर सकते हैं, कहीं भी कुछ problem है, तो आप एक तो, आप तो कुछ बोलते ही नहीं है, कि सर मुझे ये question समझ में, कल मैंने homework चेक कर रहा था, तो एक दो लड़के कुछ भी लिखे थे, और बाकी किसी ने homework ही नहीं send किया था, तो मुझे समझ में आ गया कि इनको समझ में नहीं आया है, ओके next question हम लोग solve करते हैं, इसके बाद बात करेंगे हम लोग, तो I am going to rough the board, तो आज़िए मैं question number, third explain कर रहा हूं, थार्ड का मैं solution यहां लिख देता हूं, question number third का solution, इधर हमने लिखा solution, question number six, sorry, question number six का, इसके पहले five मैंने explain किया था, question number six का solution, this is the question number six, ओके, तो अब क्या दिया है, कि if the figure, एफ फिगर मैंने बना दिया, if the line Q parallel to line R, and line P is their transversal, and if angle A is, क्या दिया है, 80 degree, find the value of, values of F and G, okay, right, तो आपको क्या दिया है, क्या दिया है, क्या दिया है, कि A equal to 80 degree, यह given है, given है, okay, और आपके पास क्या है, क्या है, क्या आपके according to question, line, line Q parallel to line, Q parallel to line R and, and P is, line P is, line P is a transversal, line P is a transversal, line P is a transversal हो गया, तो अगर हम देखेंगे कि यह line, हाँ, transversal, तो क्या क्या के साथ सकता है, हम लोग दे सकते हैं, तो, हम क्या बोल सकते हैं, कि angle, angle A और angle E क्या है, corresponding angle है, angle A equal to angle, E corresponding angle है, okay, और हम देख सकते हैं, कि, अगर हम exterior angle के बात करेंगे, तो यह आपको देखें, line ऐसे आया, ऐसे, ऐसे होते, होते हैं, ऐसे निकल गए, ऐसे होते हुए, ऐसे, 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 यहां से आपने ऐसे move किया, ऐसे आया है, तो, दीश एंगल और दीश एंगल क्या है, exterior एंगल, इसे हम बोल सकते हैं, कि, दीश इंपलाई A equal to G, इसे बोलेंगे, alternate, alternate, exterior, एंगल, alternate, exterior, एंगल, alternate, exterior एंगल, तो, इसे इंपलाई, A equal to, कितना दिया है, 80 degree equal to G, तो, therefore, एंगल G equal to, therefore, एंगल G equal to 80 degree, ओके, and G और, G और F, इसे जी और F निकाल सकते हैं, इन दोनों एंगल का सम क्या हो जाएगा, 180 degree, तो, यहां से लिख सकते हैं, इसे इंपलाई, इसे इंपलाई, एंगल G plus एंगल F equal to 180 degree, 180 degree, इसको बोलते हैं, linear, linear pair angle, linear pair angle, तो, इसे इंपलाई, एंगल G, G कितना है, 80 degree, आप प्लस एंगल F equal to 180 degree, तो, therefore, एंगल F equal to 180 degree minus 80 degree equal to 100 degree, तो, G equal to 90 degree, और F equal to 100 degree, तो, इस तरह से हम question को solve कर लेते हैं, तो, आपको आगया, तो, आपको क्या find करना था, इधर लिख देता हूं, कि, एंगल G equal to 80 degree, और एंगल F equal to 100 degree, आपका answer आगया, answer, तो, एंगल G 80 degree हो गया, और एंगल A 100 degree, तो, इस तरह सिंपल सा question था, इसको solve करना एकदम simple था, तो, तो question आप solve कर सकते थे, आए, हम question number आपको 7 explain करता हूं, okay, I am going to rough the board, right, तो, हम आते हैं, question number 7th पर, तो, हमने question number 5, 6 and 7th explain करने जा रहे हैं, okay, तो, यहाँ देखिए, in a figure, in a figure, line AB parallel to line CF and line BC parallel to line ED, then prove that angle A, ABC equal to angle FDE, DE means this angle, this angle equal to this angle, यह proof करना है, तो, आई यह solution देखते हैं की, solution 7, line AB parallel to line PF, line AB parallel to PF, PF line and BC is a transversal, okay, BC and line BC is a transversal, तो, therefore, this angle, this angle and this angle, क्या हो गया, therefore, angle ABC equal to angle BCD, BCD, ABC and BCD, क्या हो गया, alternate angle, equation number 1, okay, and line BC, line BC, BC, BC parallel to line ED and PFE transversal, okay, तो, वीच अंगल BCD, means this angle or this angle, क्या हो जाएंगे, corresponding angle FDE, क्या हो गया, corresponding angle, तो, from, corresponding equation number 2, तो, from, from equation number 1 and equation number 2, we get, आप देखे, equation number 1 and equation number 2, 2 से देखे, equation number 2, equation number 1, ABC और BD, BCD, okay, यहां पर देखे, BDC, B, sorry, BCD equal to FDE, तो दोनों equation में angle BCD और BCD equal है, तो, therefore, angle ABC equal to angle FDE, hence, prove, यही आपको prove करना था, तो, from equation number 1 and equation number 2 से, therefore, angle ABC equal to angle FDE, hence, proved, तो, इस तरह से हम question number आपको 7 भी explain कर दिये, तो, आप थोड़ा सा वीडियो को अच्छे तरीका से देखिए, इसमें कुछ भी doubt हो, तो पूछ सकते हैं, इसमें अब doubt होने की कोई बात नहीं है, मैंने question number 5, 6 and 7 explain कर दिया, आई यह question number मैं 8 explain कर रहा हूं, ओके, तो मैं आप वीडियो को अच्छे तरीका से देखिए, कहीं भी किसी type का problem है, तो मुझे आप comment कर सकते हैं, ओके, तो I am going to rough the board, तो आई यह हम लोग question number 8 में, 8 के बारे में study करते हैं, ओके, तो question number 8 है, यह थोड़ा important question है, इसको हम I am P लिख देते हैं, I am P अच्छे concept इसमें यूज होने वाले हैं, तो मैंने इसे important question लिखता हूं, यह दिया है कि इन फिगर line, PQ, sorry, line P is, line P is, line Pse transversal, Pse क्या है, this is a P और S, A transversal है, of parallel line AB and line CD, if ray QX, ray QX, ray QI, ray RX, ray RY, are angle by sector, सब angle by sector हैं, तो angle by sector हैं तो इसको कितने हैं, equal part में divide करेंगे, then prove that, की, quadrilateral QR, QX, RY is a rectangle, अब rectangle प्रूब करने के लिए, each angle क्या प्रूब करना पड़ेगा, आपको 90 degree, तो चलिए, आए, solution हम लोग देखते हैं, तो अगर हमने क्या किया, ए total, ए suppose this angle, इस this angle को हमने, क्या प्रूब कर लिया, 2X से प्रूब कर लेते हैं, और इसको हमने क्या प्रूब कर लेता हूँ, ए complete angle की, 2Z, तो टू पार्ट में डिवाइड होगा, यहां से ऐसे इसको लिखता हूँ, ओके, डिस इज़ा 2Z, तो ए कितने पार्ट में डिवाइड होगा, ए पार्ट हो गया Z, और बाइसेक्टर है, तो यह भी Z हो गया, यह X हो गया, तो यह भी X हो गया, ओके, दिस इज़ा, एंड, इसको भी अगर हमने इसको एजूम किया, इसको क्या एजूम कर लेता हूँ, अगर हमने इसको एजूम कर लेता हूँ, ए एंगल X हो गया, तो यह भी एंगल एक्स हो जाएगा क्योंकि इसके अल्टरनेट इंटेरियर पेरलर लाइन है तो क्या होगा ओ एंगल क्या हो जाएंगे चले इसको हमने एजुम कर लिया तू यह कंप्लीट एंगल टू आई हो गया तो यह हो गया वाई यह कितना जाएगा वाई और एभी वाई हो कि इस एंगल इसको हमने टू डाबलू एजुम किया तो एक कितना हो जाएगा डाबलू और एभी डाबलू ओके हमने ऐसे जुम कर लिया तो हम लिखूंगा की एंगल डीस इंप्लाई एंगल वीच अब पहले हम लिख लेते हैं क्या की लाइन एबी प्यार्लल टू लाइन इसीडि एंड एंड लाइन ओरू प्य Y् कि पी अईश इस ट्रांश्वर्सब ट्रांश वर्सब और बूंद उटके पीएश्ट ट्रांश्वर्सब और सरम्टके प्यर्स ट्रांश्वर्सर लोगना एक गिवेन है ये आपको गिवेन तो अब लिखते हैं कि इस इंप्लाई एंगल एए र शूं टियू एнес-टियू-T Nathan ऐलं मेच्ट आर आनल एक सीव अर्क थिर आर को हमने क्या जुभे हो तू सॉ्ट हूं कर लिया ओके एक्यू आर को स्य जूत कर लिया है और आपको दिया है कि therefore या this imply this imply क्या दिया हुआ है की रे क्यू आ एक्स क्या है बाइसेक्टर है तो हम लिख सकते हैं कि क्यू रे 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 क्यू एक्स इज बाइसेक्टर ओफ एंगल वीच अंगल एक्यू आर बाइसेक्टर है तो मतलब इसक कितने दो पार्ट में डिवाइट करेगा मिन्स देयर्फोर एंगल एक्यू एक्स इक्वल टू वाट एंगल एक्स क्यू आर इक्वल टू एक्स तो इस इस एक्स आल्सो इस एक्स ओके दैन हम लिख सकते हैं कि इस इंपलाई एंगल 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 सरी रे ही ए क्यू वाई क्यू वाई इज पहली लिख लेते हैं कि दीसउ इंपलाई एंगल इस एंगल वी क्यू आर वी क्यू आर एक्वल हमने क्या लिखा है टू आई एजूम कर लिया मैंने ओके तो हम लिख सकते हैं कि दीश इंपलाई दीश इंपलाई रे क्यू वाई कि इज बाइसेक्टर इसको एक्वेस्टन नमबर वन लिखता हूं इज बाइसेक्टर बाइसेक्टर अफ अंगल QB, sorry, BQR, okay. So, therefore, अंगल, अंगल BQY एकल तो अंगल YQR एकल तो Y, okay. This is the equation number 2 हमने लिख दिया, this is the equation number 2, and and अगर मैं इस एंगल को लिखता हूं कि एंगल, this implies angle, which angle? CR, CRQ equal to what? क्या है? 2, एजेड है यार, एजेड है, 2Z, तो एआपका हो गया? C, Q, CRQ, CRQ कितना हो गया? 2Y, तो एक क्या है? Therefore, yeah, this imply, this imply Q, R, R, X is bisector of angle CRQ, Q, तो therefore, angle CRQ equal to XRQ equal to Y, equation number 3, okay? This is the equation number 3, आईए, इदर से हम लोग लिखते हैं, कि अब इदर आते हैं, कि एंगल, this imply, एंगल, वीच एंगल? C, नहीं, DRQ, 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 equal to हमने क्या ही जुम किया है? 2W, ओके, तो यहाँ पर हो गया है कि, this imply, रे, रे, R, W, R, W, R, W, R, Y है, R, Y है, R, Y है, R, Y है, R, Y, ओके, एंगल, D, R, Q, और रे, R, Y, Y, by sector, is, by sector, of, angle, D, R, Q, means, therefore, angle, D, D, R, Y, Y, R, Y, equal to angle, Y, Y, R, Q, Y, इ族, तो, सब bringing, रे, R, Q, म、ल Ist, वहाँ झाल झाल इंको नहादान उत्का अ 싸state एक समने ठीति इसे होगा प्रादल मॉत्ला चाल जब मादख ये इसे हो समधध जो तो आये हम लोग कहां तक यहां तक कर लिये थे की एंगल एंगल इस से सिमिलर एंगल हो गया था यहां तक हम लोग लेखे थे अंगल qr y qr प्लस एंगल b qr equal to 180 degree linear pair angle okay तो यहां पर एक एंगल कितना हो गया था यह एंगल total 2x है तो 2x plus 2z equal to 180 degree therefore x plus y equal to 180 degree upon 2 equal to 90 degree x plus y equal to 90 this is equation number 6 अब हमने क्या किया कि this imply x q y x q y equal to हमने लिखा x q r a plus r q y equal to the this imply x q y equal to x plus y from equation number 6 this is the equation number 6 तो क्या है एंगल की x q r equal to 90 degree therefore angle x q r equal to 90 degree similarly angle therefore angle x r y x r y equal to 90 degree therefore q x r y इसे रेक्टेंगल तो हमें जो प्रूब करना था यह आपका क्या आ गया रेक्टेंगल आ गया इस तरह से हमने आपको इस वीडियो को complete करते हैं next video में इसे related अब नेक्स अब नेक्स प्रेक्टिस अब तो औक के भाए thank you कर दो